Hello students, welcome to my YouTube channel. Students, आज की इस वीडियो सेशन में हम पढ़ेंगे cnc machine, यानी कि cnc machine में जो आपका फ्रेंड्स चैप्टर फर्स्ट है इंट्रोडक्शन, यहाँ पर आपको फ्रेंड्स मैं पूरा बेसिक लेवल से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो cnc machine जो आपका फ्रेंड्स सब्जेक्ट है इसे पढ़ते हैं मैकेनिकल सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट्स, चाहे आप ऑटोमोबाइल ब्रांच के हों, प्रोडक्शन ब्रांच के हों या आप CAD cam CAD cam branch के हों, तीनों में आपका कॉमन सब्जेक्ट यहाँ पर ये चलता है। तो सीएनसी का फुल फॉर्म देख लीजिए, ये होता है कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोलर, ठीक है। cnc machine में आपको फ्रेंड्स कुछ ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने हैं, जैसे आपके cnc machine क्या होती है, nc machine क्या होती है, डीएनसी मशीन क्या होती है, एमसीयू क्या होता है। इन सभी टॉपिक्स पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। तो आप चैनल पर फ्रेंड्स पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिलती रहे। आपको ये सारी वीडियोस वन बाय वन मिलती यहाँ पर जाएंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को आपसे जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और उन्हें भी यहाँ पर जोड़ लें ताकि वे भी अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम की तैयारी प्रॉपर वे में कर पाएँ। तो यहाँ पर हम आज पढ़ेंगे पूरे nc machine के टॉपिक के बारे में, समझेंगे कि nc machine होती क्या है, उसके फंक्शंस क्या होते हैं, उसका एप्लीकेशंस यानी कि उसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, उसमें कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं, उसके लाभ कौन कौन से होते हैं यानी कि इसके एडवांटेज क्या होते हैं, उसके डिसएडवांटेज क्या होते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर nc machine के बारे में मिलेगी। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो हमारा nc machine है, एनसी का फुल फॉर्म क्या होता है, ये होता है आपका न्यूमेरिकल कंट्रोलर। तो न्यूमेरिकल कंट्रोलर ये आपका एनसी का फुल फॉर्म होता है। तो जैसा कि आपने फ्रेंड्स देखा होगा, जैसे आपकी लेथ मशीन पे हो गई, ड्रिलिंग हो गई, मिलिंग हो गई, काउंटर सिंकिंग हो गई, बोरिंग हो गई, ये जितने भी आपको या आपके जो ऑपरेशन होते हैं उनको हम जब किसी डाटा के माध्यम से करते हैं, ठीक है, यानी इन सभी ऑपरेशंस को करने के लिए जब हमें किसी डाटा की आवश्यकता होती है और ये जो आपका डाटा है किसी नंबर्स के फॉर्म में हो सकता है, किसी सिंबल्स के फॉर्म में हो सकता है या किसी किसी अक्षर के फॉर्म में हो सकता है। तो वहाँ पर जब हम ये जो सारे ऑपरेशंस होते हैं उनको हम ऑटोमेटिक तरीके से करते हैं, वही आपका numerical control होता है। कहने का हमारा मतलब है कि जैसे हमारी लेथ मशीन में आपकी कटिंग हो गई, रीमरिंग हो गई, काउंटर सिंकिंग हो गई, बोरिंग हो गई, ये जितने भी आपके ऑपरेशंस होते हैं उनको यहाँ पर किसी डाटा के माध्यम से किया जाए और वो डाटा आपका क्या होता है, अक्षर के माध्यम से हो सकता है, जो हमारे सिंबल्स होते हैं या हमारे नंबर्स होते हैं, उनके माध्यम से जब हम ऑपरेशंस को ऑटोमेटिकली तरीके से करते हैं तो वो हमारा numerical control कहलाता है। यहाँ पर आपके थ्योरी पर्पस के लिए मैंने डेफिनेशन भी लिख रखी है कि जिसमें हम किसी संख्या, अक्षर और प्रतीक की सहायता से ऑपरेशन को कंट्रोल करते हैं वही हमारा numerical control कहलाता है, nc machine कहलाता है। तो ये इतनी आपको बातें फ्रेंड्स क्लियर हो गई होंगी कि nc machine क्या होती है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि ये टॉपिक आपका फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, जिसमें हम अक्षर के माध्यम से या सिंबल्स के माध्यम से या नंबर्स के माध्यम से ऑपरेशंस को ऑटोमेटिक तरीके से कंट्रोल करते हैं या ऑपरेशंस को करते हैं तो वही हमारा numerical control कहलाता है। और इसमें जो इंस्ट्रक्शन है या जो निर्देश है वो विशेष प्रकार के यानी कि डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के कार्य करने के लिए हो सकते हैं। जैसे हमारा हो गया वहाँ पर काउंटर सिंकिंग करना, बोरिंग बोरिंग करना, ड्रिलिंग करना, ये डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के वहाँ पर डाटा को बनाया जाता है और उस पर वर्क किया जाता है। और इसमें एक ये प्लस पॉइंट रहता है कि इसमें हम अलग-अलग जॉब के लिए अलग-अलग प्रोग्राम फिट कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि जब हमें वर्क पीस को बदलना होता है तो हम वहाँ पर प्रोग्राम को चेंज कर सकते हैं। ये आपका फ्रेंड्स पूरा nc machine हो जाता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि nc machine क्या होती है। बाकी आपके लिए यहाँ पर थ्योरी पर्पज़ से मैंने इसकी डेफिनेशन भी लिख रखी है, आप इसको ईजी वे में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपका पूरा लेआउट ऑफ एनसी सिस्टम के बारे में बताया गया है, इसको भी समझ लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना होता है कि प्रोडक्ट की ड्राइंग बनानी होती है, ठीक। ड्राइंग बनाने के बाद उसमें क्या करते हैं, उसमें प्लानिंग करनी होती है कि कैसे किस प्रोग्राम को हमें फीड करना है, कौन सा टूल किस प्रकार वर्क करेगा, इन सभी को हम वहाँ पर मैनेज करते हैं। उसके बाद प्रोग्रामिंग की जाती है, यानी कि पार्ट प्रोग्रामिंग की, यानी कि कौन सा टूल कब आकर वहाँ पर कटिंग करेगा, ठीक है, कितने टाइम बाद वहाँ पर काउंटर सिंकिंग होगी, रीमरिंग होगी, यानी कि ये जितने भी आपके प्रोसेस होते हैं वहाँ पर पार्ट प्रोग्रामिंग की जाती है। पार्ट प्रोग्रामिंग के बाद वहाँ पर पंच टेप कार्ड, अब पंच टेप क्या होता है, ये जो आपका फ्रेंड्स पंच टेप कार्ड होता है इसी में सारा पार्ट प्रोग्राम की प्रोग्रामिंग जो होता है इसको वहीं पर ही लिख दिया जाता है, पंच कार्ड में ही यहाँ पर आपकी सारी पार्ट प्रोग्रामिंग इंटर कर दी जाती है। उसके बाद आपका आता है मशीन कंट्रोल यूनिट, जिसको हम एमसीयू के नाम से जानते हैं। तो जब हमारा पंच टेप कहें या पंच कार्ड कहें, तो जब हम पंच टेप या पंच कार्ड को एमसीयू में लगाते हैं और जो आपका फ्रेंड्स एमसीयू होता है ये आपका nc machine का हार्ट कहा जाता है, क्योंकि जो भी यहाँ पर डाटा यहाँ पर पंच टेप में फीड किया जाता है उसको रीड करने का कार्य हमारा मशीन कंट्रोल यूनिट करता है। यानी कि ये इसका ब्रेन कहा जा सकता है कि यहाँ से जो भी इंस्ट्रक्शन दिए गए उसको पढ़ना, उसके बाद या ये क्या करता है कि टूल को गाइड करता है कि आपको भाई किस प्रकार कार्य करना है, कि आपको कब काउंटर सिंकिंग करनी है, कब बोरिंग करनी है, कब रीमरिंग करनी है। तो इसी सारे ये कार्य कौन करता है, इंस्ट्रक्शन देता है, एमसीयू का देता है। एक बार आप फिर से देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको समझना काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये आपका फ्रेंड्स पूछा भी जा सक जाता है लेआउट ऑफ एनसी सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि प्रोडक्ट की ड्राइंग बनाते हैं, उसके बाद वहाँ पर प्रोसेस प्लानिंग की जाती है कि किस प्रोडक्ट को हमें किस प्रकार बनाना है, कंप्लीट उसकी प्लानिंग की जाती है। उसके बाद उसमें पार्ट प्रोग्रामिंग की जाती है कि कौन सा टूल हमारा कब वर्क करेगा, किस प्रकार वर्क करेगा, कौन सा टूल लगाएं कौन सा ना लगाएं, वहाँ पर पार्ट प्रोग्रामिंग पूरा की जाती है। उसके बाद जो प्रोग्रामिंग होती है उसको पंच टेप या पंच कार्ड में फिट कर दिया जाता है और यही पंच कार्ड आपका क्या करता है कि मशीन कंट्रोल यूनिट में इंसर्ट करा दिया जाता है। और मशीन कंट्रोल क्या करती है कि इस डाटा को पढ़ती है और यहाँ पर फीड किए गए प्रोग्राम के हिसाब मशीन टूल को गाइड करती है कि भाई आपको किस प्रकार कार्य करना है। और उसके बाद क्या करते हैं कि मशीन टूल वर्क करते हैं और वहाँ पर प्रोडक्ट की फिनिशिंग प्राप्त होती है और लास्ट में हमारा प्रोडक्ट बनकर तैयार हो जाता है। तो ये आपका लेआउट ऑफ पूरा एनसी सिस्टम होता है। इसको हम लास्ट में एक बार फिर से डिस्कस कर लेंगे क्योंकि ये आपका काफ़ी बार पूछा जाता है। अब एनसी सिस्टम के कार्य क्या होते हैं, यानी कि nc machine का कार्य क्या होता है, इसके बारे में भी ये डिस्कस कर लेते हैं। तो भाई nc machine का कार्य होता है कि मशीन टूल स्पिंडल को शुरू करना और रोकना, यानी कि जो वहाँ पर स्पिंडल लगा होता है, यानी मान लीजिए कि इसको हम अच्छे से ड्रा करते हैं कि यहाँ पर आपकी कोई ऐसे वर्टिकल मशीन रखी है, ठीक इस प्रकार की, यहाँ पर ड्रिलिंग करनी है और यहाँ पर आपका स्पिंडल लगा, तो इस स्पिंडल को कंट्रोल करना, इसको कब चालू करना है कब रोकना है, तो भाई ये सारा काम आपका पूरा nc machine देखती है, ठीक है।
और जितने भी आपके टूल होते हैं, यहाँ पर मशीन टूल की भी बात आ जाती है कि जैसे यहाँ पर आपका ड्रिलिंग टूल लगा है, ठीक है। अब इसको भी ये गाइड करता है कि भाई आपको कितनी स्पीड पर चलना है, वो उसको भी कंट्रोल करने का कार्य हमारा कौन सा करता है, nc machine करता है। नेक्स्ट आपका है कि टूल को सही स्थान पर लगाना और ऑटोमेटिक तरीके से चलना, ये भी nc machine का कार्य होता है। नेक्स्ट आपकी बात करें तो फीड की रेट को कम करता है, यानी कि उसकी जो फीड होती है उसको भी कंट्रोल करने का कार्य हमारा nc machine करता है। नेक्स्ट आपका है टूल को बदलना, यानी कि टूल को कैसे बदलना है, कब बदलना है, वो पूरा आपका ऑटोमेटिक तरीके से आपका पूरा एनसी सिस्टम कर लेता है। तो ये आपके पांच पॉइंट थे, यानी कि मशीन टूल स्पिंडल को शुरू करना, मशीन टूल के जो भी स्पिंडल होते हैं उसको शुरू करना, उसको रोकना, स्पिंडल की स्पीड को कंट्रोल करना, कम करना अकॉर्डिंग टू जॉब, यानी कि जॉब के अनुसार उसकी कितनी स्पीड होनी चाहिए उसको कम करना, ज़्यादा करना, इसका भी आपका एनसी का काम होता है। टूल को सही स्थान पर लगाना और उससे ऑटोमेटिक तरीके से चलाना, ये भी आपका nc machine का कार्य होता है। फीड की रेट को कम करना, यानी कि उसकी जो फीड है उसको कम करना, वो भी आपका कार्य होता है। और टूल को बदलने का भी आपका पूरा कार्य nc machine कर लेती है। तो इतना क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पर आपका एक डायग्राम है, डायग्राम समझ लीजिए कि nc machine कैसे वर्क करती है। यहाँ पर देखिए आपका पूरा प्रोग्राम बन गया, प्रोग्राम जाएगा और एमसीयू में, एमसीयू ही सारा कंट्रोल करेगा कि किस प्रकार वहाँ पर आपको वर्क करना है, कितनी स्पीड में आपको वर्क करना है, वो पूरा आपका कौन एक्सप्लेन बताएगा उसको भाई आपका एमसीयू। इसीलिए एमसीयू को cnc machine का ब्रेन भी कहा जाता है, ठीक है। इसको भी आप याद रख लीजिए, या इसको हार्ट भी कहते हैं nc machine का, ठीक है। नेक्स्ट आपकी क्वेश्चंस की नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो नेक्स्ट आपका आता है component of NC machine tool. NC machine में कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको बताया पार्ट प्रोग्रामिंग की जाती है, ठीक है, और कटिंग, और इसमें पार्ट प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं कि जो हमारे कटिंग पैरामीटर्स होते हैं और पार्ट ड्राइंग जो होती है इनका हम प्रयोग करके ड्राइंग का उपयोग करते हैं, यानी कि जो हमारे कटिंग पैरामीटर्स होते हैं और जो पार्ट्स होते हैं इनका इनमें ड्राइंग का उपयोग कर कर हम भी पार्ट प्रोग्रामिंग करते हैं। नेक्स्ट आपकी बात करें तो पार्ट प्रोग्रामिंग को हम दो प्रकार से सेट कर सकते हैं। एक मैनुअली तरीके से कर सकते हैं, यानी कि एमपीपी का मतलब मैनुअल पार्ट प्रोग्रामिंग, एक computer aided part programming. Manual means खुद से कर सकते हैं और कंप्यूटर यानी कि ऑटोमेटिक तरीके से हम वहाँ पर पार्ट प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपके टॉपिक की बात करें तो नेक्स्ट आपका टॉपिक आता है फ्रेंड्स प्रोग्राम टेप। अब प्रोग्राम टेप क्या होता है, या इसी को हम पंच टेप भी कहते हैं।
प्रोग्राम को प्रोग्राम टैब पर दर्ज किया जाता है। प्रोग्राम को पंच होल के रूप में टैब पर दर्ज किया जाता है, यानी कि जो वहाँ पर डाटा इकट्ठा किया जाता है वो जो आपका मान लीजिए प्रोग्राम टैप है, इसी में उस डाटा को होल के माध्यम में से इंसर्ट करा दिया जाता है। यानी कि जैसे हमारी फ़ोन में कार्य करती है मेमोरी, उसी प्रकार ये आप इसका मेमोरी ही समझ लीजिए, और इसमें डाटा जो होता है उसको होल के माध्यम से वहाँ पर दर्ज किया जाता है, तभी वो हमारा वहाँ पर कार्य करता है पंच टैप। ठीक है, नेक्स्ट हम टॉपिक की बात करें तो आपका नेक्स्ट आता है एमसीयू। एमसीयू क्या होता है कि इसमें प्रोग्राम को टैप रीडर द्वारा पढ़ा जाता है, यानी कि जो हमारा एमसीयू होता है वो प्रोग्राम को रीड करने का काम करता है। किसके द्वारा? टेप रीडर के द्वारा वो सारे प्रोग्राम को रीड करता है, जो प्रोग्राम वहाँ पर होल्स के रूप में डाटा जो है उसको सेट किया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है मशीन टूल। अब मशीन टूल का कार्य क्या होता है? मशीन टूल का आपसे आपका सिंपल ही है कि मशीन के टूल के द्वारा भाई कार्य किया जाता है, तो जितने भी टूल होते हैं उनके द्वारा कार्य किया जाता है और उनको कंट्रोल करने का कार्य करता है वो हमारा एमसीयू कार्य करता है। अभी एक बार मैं इसके पूरे वर्किंग प्रोसेस को फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा अभी एंड में, तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट हम टॉपिक की बात करते हैं तो नेक्स्ट आपका टॉपिक आता है nc machine के अनुप्रयोग, यानी कि nc machine का जो है उपयोग कहाँ कहाँ पर किया जाता है। तो आपको पता ही होगा कि nc machine के द्वारा जो है कई तरह के प्रोडक्ट प्रोडक्शन ऑपरेशन किए जाते हैं, जैसे आपका मेटल कटिंग हो गया, प्रेस वर्किंग हो गया, असेंबलिंग हो गई, इंस्पेक्शन हो गई, कटिंग हो गई, रीमरिंग हो गई, बोरिंग हो गई, ड्रिलिंग हो गई। ये जितने भी वर्क होते हैं वो आपके nc machine के द्वारा ऑटोमेटिक तरीके से किए जाते हैं। साथ ही साथ एनसी मेटल जो है मैट्रिक ऑपरेशन भी इस पर किए जाते हैं, जैसे टर्निंग, सिंकिंग, ड्रिलिंग, बोरिंग, ये जितने भी आपके ऑपरेशन होते हैं ये इन nc machine के द्वारा ही किए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है इसके एडवांटेज क्या होते हैं। तो भाई एडवांटेज भी इसमें पढ़ने आवश्यक हैं, ये भी आपका पूछा जाता है कि टूल की लागत कम होती है। यहाँ पर जो टूल वर्क जिनसे वर्क किया जाता है उनकी जो कॉस्ट होती है वो कम होती है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है एरर बहुत कम आता है, क्योंकि वहाँ पर सारा ऑटोमेटिक तरीके से होता है और डाटा को अच्छे से हम फीड कर देते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर एरर की संभावना बिल्कुल ना के बराबर हो जाती है। नेक्स्ट आपका है कि इंस्पेक्शन की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि जो हमारी nc machine है वो टोटली ऑटोमेटिक तरीके से वर्क करती करती रहती है, तो वहाँ पर हमें ज़्यादा इंस्पेक्शन की आवश्यकता नहीं होती है।
क्योंकि देखिए जब हमारा मैन कार्य करेगा तो वो थकेगा या कुछ भी, तो वहाँ पर क्या होगी, वहाँ पर इंस्पेक्शन की आवश्यकता होगी। लेकिन जब मशीन है हमारे पास वो ऑटोमेटिक तरीके से कार्य कर रही है तो वहाँ पर हमें ज़्यादा इंस्पेक्शन की आवश्यकता नहीं होती है। केवल आपको इतना ही देखना होता है कि हमारा जो प्रोग्राम फिट किया है वो सही से, उस पर हमारी मशीन सही से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें पॉइंट की, तो नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है कम टाइम लगता है। अब भाई मैनुअली कार्य करोगे तो उसमें अधिक टाइम लगेगा, लेकिन मशीन के द्वारा बहुत कम समय में कार्य किए जा सकते हैं, यानी कि कम टाइम में अधिक प्रोडक्शन किया जा सकता है। तो ये इसके एडवांटेज हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट आता है आपका इसके डिसएडवांटेज, यानी कि इसकी हानियाँ। तो हानियाँ भी होंगी, यानी कि जाहिर सी बात है किसी भी चीज़ के एडवांटेज होते हैं तो उसके डिसएडवांटेज भी होते हैं। इसमें हानियाँ क्या होती हैं कि इसमें इसका इन्वेस्टमेंट जो कॉस्ट होती है, यानी कि NC machine को लगाने के लिए हमें ज़्यादा वहाँ पर पैसे की आवश्यकता होती है, यानी कि इंस्टॉलमेशन, इसकी जो इंस्टॉलमेंट कॉस्ट होती है वो काफ़ी अधिक होती है, यानी कि जो हमारी NC machine आती है वो काफ़ी महंगी आती है। नेक्स्ट आपकी बात बात करें तो यानी कि इसका है मेंटेनेंस कॉस्ट। अब भाई मशीन की मेंटेनेंस ज़रूरी है तो इसका मेंटेनेंस कॉस्ट भी क्या है, एकदम हाई है। नेक्स्ट बात करें तो need of skilled of programmer, या और जैसे आपकी NC machine है तो भाई इसको चलाने के लिए आप किसी ऐरे गहरे को नहीं लाएंगे, यानी कि जिसको उसके बारे में नॉलेज नहीं है, तो प्रोग्रामर्स को लाना पड़ेगा। और जब प्रोग्रामर्स आना पड़ेगा आएगा तो उसको सैलरी भी तो देनी पड़ेगी हाई, यानी कि जितनी उसकी डिमांड होगी उसके डिमांड के अनुसार ही तो आपको सैलरी देनी पड़ेगी। तो ये इसके डिसएडवांटेज हो जाते हैं। पहला हमने पढ़ा इन्वेस्टमेंट, जो इसका कॉस्ट होता है वो महंगा होता है, मेंटेनेंस कॉस्ट भी होता है, और इसमें एक कुशल प्रोग्रामर की आवश्यकता होती है। और जो कुशल प्रोग्रामर होते हैं वो भाई समझ लीजिए उनका यानी कि जो चार्ज करते हैं वो ज़्यादा ही होता है। तो ये इसके डिसएडवांटेज हो गए। तो यहाँ पर अभी क्या है कि इसके एक बार फिर से हम पूरा जो एनसी का लेआउट है समझ लेते हैं, क्योंकि ये आपका फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहीं से सीधा पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है कि NC machine क्या होती है, इसका लेआउट ड्रा करिए, इसके एडवांटेज लिखिए, डिसएडवांटेज लिखिए, इसका वर्किंग प्रोसेस लिखिए, पूरा एक्सप्लेन करने को आपका वहाँ पर आता है। तो यहाँ पर जैसे आपका है प्रोडक्ट ड्राइंग, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, किसी प्रोडक्ट की ड्राइंग बनाते हैं। ड्राइंग बनाने के बाद उसकी पूरी प्लानिंग की जाती है कि किस प्रकार हमारा प्रोडक्ट तैयार करना है। उसके बाद वहाँ पर पार्ट प्रोग्रामिंग की जाती है और पार्ट प्रोग्रामिंग करने के लिए हमें सिंबल्स की आवश्यकता होती है, न्यूमेरिकल्स यानी कि वहाँ पर नंबर्स की आवश्यकता होती है, और वहाँ पर कैपिटल यानी कि अक्षर, इन तीनों के माध्यम से वहाँ पर प्रोग्राम को तैयार किया जाता है। और उसी प्रोग्राम को हम पंच टेप कार्ड में ही इंसर्ट करते हैं कि होल के माध्यम से उन सारे प्रोग्राम को वहाँ पर फीड किया जाता है। और इसी पंच टेप कार्ड को हम कहाँ पर मशीन कंट्रोल यूनिट यानी कि एमसीयू में इंसर्ट करा देते हैं, यानी कि इसमें एक मेमोरी की तरह कार्य करती है। और ये एमसीयू टैप रीडर की सहायता से इन सभी इंस्ट्रक्शन को पढ़ती है और फिर आदेश करती है किसको, मशीन टूल को, कि आपको भाई किस प्रकार वर्क करना है। और उसी के अकॉर्डिंग हमारा मशीन टूल कार्य करता है कि कब हमें काउंटर सिंकिंग करना है, ड्रिलिंग करना है, कटिंग करना है, रिमरिंग करना है, वो पूरा ऑटोमेटिकली तरीके से कार्य करता है। और मशीन टूल कार्य करने के बाद हमें प्रोडक्ट फिनिशिंग दे देता है। तो ये आपका पूरा लेआउट ऑफ एनसी सिस्टम होता है। तो यहाँ पर आपका फ्रेंड्स ये पूरा टॉपिक है। आप कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं कि आपको, तो सभी लोग यहाँ पर कमेंट कर कर हमें बताएं कि मेरे द्वारा प्रोवाइड कराई गई ये आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन कैसे लगी।
पानी डला लाल ईटा।
और आपको फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो मेरे द्वारा प्रोवाइड किया गया आपको कंटेंट पसंद आया हो तो आप कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताइएगा। बाकी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपको cnc machine की जो आपकी क्लासेस हैं प्रॉपरली कंटिन्यू तरीके से मिलती रहेंगी। आप केवल अपने सभी स्टूडेंट्स को इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि वे भी यहाँ पर आएँ और अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे प्रकार से कर पाएँ। बाकी आपको इसकी पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम पर मेरे मिल जाएगी। टेलीग्राम की लिंक आपको किसी भी वीडियो के या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप वहां से इसकी पूरी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care, have a nice day, thank you. खुश रहिए, मस्त रहिए और अच्छे से आप पढ़ते भी रहिए।